अरियाना स्टेट बेंच प्रेस चैंपियंशिप में दुलेडा के खिलाडियों ने जीते मैडल गाउं में पहुंचने पर किया गया सम्मान है परिदाबाद में आयोजित अर्याना स्टेट बेंच प्रेस चैंपेंशिप में दुलेडा के रियल फिटनेस जिम के खिलाडियों ने स्यांदार पर दर्शन करते हुए मैडल प्राप्त किये अलग अलग बारवर्ग में साथ मैडल जित कर पूरे परदेश में गाउं दुलेडा का नाम रोसन किया खिलाडियों के सम्मान में दुलेडा गाउं के गरामिनों ने सम्मान कारिय करम आयो जित कर सभी खिलाडियों को सम्मानित किया स्वागत समारों में 66 किलोग्राम में अतुल पारासर ने सब जूनियर में गोल्डे मेडल, अक्सित ने 74 किलोग्राम में सिल्वर मेडल, 83 किलोग्राम में गोल्ड मेडल, स्तेंदर बुपनिया ने सीनियर में 74 किलोग्राम में गोल्ड मेडल, गोरव देशवाल ने सीनियर 105 कि पलस बारवार के सीनियर में गोल्ड मेडल जीत कर सभी खिलाडियों ने जिलेव परदेश का नाम रोस्टन कर दिखाया गाउं के रियल फिटनेस जिम में पहुंचने पर सभी खिलाडियों का डोल की ताप फूल मालाओं तथा नोटों की मालाओं के साथ स्वागत वे सम्मान जड़ जड़ से किसान कॉंग्रेस कमईटी के चेर्मेंट दिपक देसवाल दुल्हडा मुखह रूप से सामिल उए दिपक देशवाल ने स्वागत समारों में सभी खिलाडियों का भवे स्वागत किया खिलाडियों को सुब कामनाय दी बविश्य में और वहतर परदर्शन करने को परेरित किया मुखह अतिती दिपक देशवाल ने सभी परतिवागी खिलाडियों को प्रोच्षाइद करते हुए कहा कि वे अपने मुकाम को वासिल करने के लिए कड़ी मैनत करते हुए परतिश परदात्मक गतिविद्यों में भड़ चड़ कर इस सालें रियल फिटनेस जिम्स के संचालक मोहिद देशवाल ने बताया कि सभी युवा खिलाडियों ने मेडल जीत कर नॉम्बर में होने वाली नेशनल चेंपेंशिप में क्वालिफाई कर लिया है नेशनल परतियोगिता 20-24 नॉम्बर को बंगलोर करनाटक में आयोजित होगी दिपक देशवाल ने जिम्स संचालक मोहिद को भी सम्मानित करते वे कहा कि खिलाडियों ने इतने बड़े स्तर पर जो कामियाबी हचिल की है ये उनके दुआरा कराई गई सालों की मेहनत का प्रीनाम है इस मौके पर उनके साथ जितेंदर मास्टर जिम्स संचालक मोहिद देशवाल निसांत पारासर जैपरकास किर्शन ठाकुर सहीत अन्य मोजीज लोग मौजूद रहे